हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा 14 जून को सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड कर लिया था। एक बहुत बड़ा सवाल वो छोड़ गए हैं अपने पीछे, आखिर क्यों? और कल उसके बाद एक बहुत ही दुख भरी खबर आई और वो ये है कि Class 10th के एक बच्चे ने भी सुसाइड कर लिया है। और उन्होंने ये कहते हुए सुसाइड किया उस Class 10th के बच्चे ने कि अगर सुशांत कर सकता है तो मैं क्यों नहीं। इसके बाद मेरे मन में बहुत सारे सवाल आए जो मुझको अंदर से कचोट रहे थे कि आखिर ऐसा क्यों होता है, क्यों लोग हार मान लेते हैं, क्यों उन्हें सही लगता है कि अब ज़िंदगी में और नहीं, बस बहुत हो गया, और वो सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं। और सबसे बड़ा सवाल, जब 10th और 12th का रिजल्ट आने वाला होता है, क्यों बच्चों पर इतना मानसिक प्रेशर बढ़ जाता है कि वो सही समझते हैं ज़िंदगी जीने की बजाय, जो उनका स्टार्ट भी नहीं हुआ है, कि वो सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं। हर साल जब भी टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट आने वाला होता है तब बहुत सारे बच्चे जो है सुसाइड कर लेते हैं। आज इसी बात पर मैं इस video के अंदर चर्चा करूंगा। सुशांत सिंह राजपूत से लेकर कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट्स जो हैं, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी को एक मैसेज होगा और सबसे बड़ा मैसेज होगा हमारे इस समाज के लिए, क्योंकि ये वह, ये वो समाज है जो Responsible है इसके पीछे। मैं डिप्रेशन या बाकी चीज़ों को अगर, अम, Responsible नहीं मानता हूं उतना, मैं Responsible मानता हूं इस समाज को और इस समाज की सोच को। आज उसी पर बात करेंगे। बस आपसे अनुरोध होगा, आप इस video को अपने छोटे भाई या बहनों के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि उन्हें पता लगे कि अगर आपका बच्चा ये कदम उठाने वाला है, अगर ये कदम उठा सकता है, तो उसके जिम्मेदार और कोई नहीं है, आप ही हैं। मैं पहले शुरू करता हूं सुशांत सिंह राजपूत से। सुशांत सिंह राजपूत जो कि एक इंजीनियर रह चुके हैं, ऑल इंडिया रैंक 7th holder है, ऑल इंडिया रैंक में एक अच्छे डांसर रहे, एक ग्रेट एक्टर रहे और एक ऐसे एक्टर रहे जो इंडस्ट्री में अपने दम पर था, उसका कोई गॉडफादर नहीं था। मेहनत की, इंडस्ट्री में आया, टीवी से स्टार्ट किया, पवित्र रिश्ता सीरियल में काम किया, हाईएस्ट टीआरपी ली। 2013 में पहला मूवी रिलीज हुआ काई पोचे, और एक अच्छा हिट इन्होंने पहली ही मूवी में दिया। फिर उसके बाद इनका महेंद्र सिंह धोनी और लास्ट में जो बड़े पर्दे पर रिलीज हुई इनकी मूवी छिछोरे, जिसमें इन्होंने खुद संदेश दिया था कि समाज को इन्होंने एक आईना दिखाया था अपने बच्चे को, जिसमें इन्होंने समझाने की कोशिश की थी कि बेटा हार ये नहीं कि आपसे हो नहीं पाया, हार तब होती जब आप कोशिश नहीं करते, लेकिन आपने कोशिश तो पूरी की थी ना। तो एक मैसेज दिया था लोगों को कि सुसाइड जो है ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। जिंदगी में बहुत कुछ करने को होता है, आप शायद और बहुत बेहतर कर सकते थे किसी और फील्ड में, लेकिन बहुत सारे पी-, अपने पीछे सवाल छोड़ गए हैं सुशांत सिंह राजपूत। और सबसे बड़ा सवाल जो छोड़ा है वो है nepotism. जी हाँ, nepotism, ये वर्ड आप लोगों ने बहुत सुना होगा। Nepotism जो है ये बाहर के लोगों को मौका नहीं देते हैं। इसमें करण जौहर हो या कपूर परिवार हो या ये सलमान खान, जितने भी खान हैं सभी, वीडियो को लास्ट तक सुनिएगा, हर एक चीज़ का जवाब मिलेगा, हर एक चीज़ को एलेबरेट करके आप लोगों के सामने रखूंगा, क्योंकि थोड़ी आज मैं रिसर्च करके बोल रहा हूं। तो nepotism के जरिए क्या होता क्या है कि जो बड़े परिवारों से और इंडस्ट्री के परिवार से संबंध रखते हैं उनको ही मौका मिलता है, उनकी ही मूवीज़ को स्क्रीन मिलती है। बाकी जो बाहर से लोग आए हैं, अपने दम पर खड़े हैं, ना तो उन्हें उतने अच्छे रोल्स मिलते हैं, अगर रोल्स मिल जाते हैं तो उनकी फिल्म को लार्ज स्केल पर स्क्रीन नहीं मिलती है। और अगर वो अपने दम पर फिर भी खड़े हैं, अच्छी मूवीज़ दे रहे हैं, उनके रोल्स को अप्रिशिएट नहीं किया जाता है, अवार्ड्स नहीं दिए जाते हैं, पार्टीज़ में उनको नहीं बुलाया जाता है। शायद ये हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये बंदा आप लोगों से आगे जा सकता है, शायद बॉलीवुड पे राज कर सकता है, तो हो सकता है कि उनके मन में ये डर हो। छिछोरे में बेस्ट पार्ट इन्होंने अपना दिया, बहुत अच्छी एक्टिंग की, उसके बाद भी एक सड़ियल सी मूवी को अवार्ड मिल जाता है, शायद इसलिए क्योंकि उसमें एक भट्ट परिवार के सदस्य ने काम किया था। करण जौहर, जिन्होंने शायद बहुत सारे नए टैलेंट को लॉन्च किया है, लेकिन शायद वो कभी ऐसे टैलेंट को लॉन्च करना ही भूल गए जो बा-, इंडस्ट्री के बाहर से हो। सिर्फ उन्हीं टैलेंट को लॉन्च कर रहे हैं जो इंडस्ट्री से संबंध रखते हैं। उसके बाद बंदा अगर अपने दम पर खड़ा हुआ है तो बहुत सारे लोग उनको रोकने के लिए आ जाते हैं। सुशांत सिंह राजपूत तो चले गए, लेकिन अपने पीछे बॉलीवुड का काला सच छोड़ गए हैं। और ये काला सच है कि कैसे सिर्फ इंडस्ट्री के जो पहले लोग हैं उनको ही मौका मिल रहा है, बाहर वाले जो लोग हैं जो अपने दम पर आए हैं, इंडस्ट्री तक गलती से पहुंचे हैं, उनको मौका नहीं मिलता। और लास्ट में सुशांत सिंह राजपूत जब थक हार गए, जिनका इंटरेस्ट एस्ट्रोफिजिक्स में था, जो अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहते थे, अपनी ज़िंदगी में एक हज़ार पेड़ लगाना चाहते थे, जो सौ बच्चों को नासा भेजना चाहते थे, जो अपने घर पर टेलीस्कोप रखते थे, और वो पहले व्यक्ति थे जिसने चांद पर ज़मीन खरीदी थी, जिनका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, एक मूवी आने वाली थी पानी, भी अपने पीछे बहुत सारे सवाल छोड़ गया है। आखिर क्यों, क्या है ये बॉलीवुड का सच?
इस पर मैं आपकी आज राय भी चाहूंगा, कमेंट्स करके बताइएगा आपको क्या लगता है। अब एक बहुत ही गंदे सच से आपको रूबरू भी कराऊंगा और वो है, उसके बाद बात करेंगे क्लास टेंथ के बारे में, क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा होगा, ध्यान से जरूर सुनिएगा। ये सच है और इसके जिम्मेदार हम, आप और ये हमारे पेरेंट्स भी हो सकते हैं। आप देख रहे होंगे यहां पर एक ट्वीट है सलमान खान का, उन्होंने लिखा you will be missed RIP Sushant. ये सलमान खान साहब का ट्वीट आया था। लेकिन कुछ दिनों पहले सुशांत सिंह राजपूत का एक कंट्रोवर्सी हुआ था सूरज पंचोली के साथ। सूरज पंचोली आदित्य पंचोली के लड़के हैं, आदित्य पंचोली सलमान खान के दोस्त हैं और एक्टर रहे हैं। तो सूरज पंचोली के साथ इनका एक कंट्रोवर्सी हुआ जिसमें सूरज पंचोली ने, क्योंकि ये इंडस्ट्री से हैं, तो मिसबिहेव किया था सुशांत के साथ। सुशांत की कंट्रोवर्सी हुई और उसमें सलमान खान ने सपोर्ट किया सूरज पंचोली को और उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत को धमकाया था और बोला था अपनी टीम से कि इस बंदे को कोई मूवी वगैरह नहीं देगा, लेकिन इस बंदे ने अपने दम पर मूवीज़ भी ली और आगे नाम भी कमाया। अब मैं थोड़ा सा सूरज पंचोली के बारे में बता देता हूँ, शायद आपको याद नहीं आएगा ये सूरज पंचोली कौन है। आप देख रहे होंगे इमेज आपके सामने, ये है सूरज पंचोली, आदित्य पंचोली के लड़के हैं। और आपको याद होगा जिया खान, गजनी मूवी एक आई थी, उसमें जिया खान ने काम किया था। जिया खान सूरज पंचोली की गर्लफ्रेंड थी और इन्होंने सुसाइड कर लिया था। जी हाँ, ये उन्हीं के बॉयफ्रेंड रह चुके हैं और उस सुसाइड में इनके ऊपर केस चला है, आज भी केस चल रहा है सूरज पंचोली के ऊपर कि कहीं ना कहीं इसके जिम्मेदार सूरज पंचोली थे, उनको उकसाया गया था सुसाइड के लिए। और उसी सूरज पंचोली का सपोर्ट करते हैं सलमान खान, जो आज लिख रहे हैं कि आप हमेशा you will be missed, आपको याद रखा जाएगा, रिप सुशांत। जो कुछ दिनों पहले तक सुशांत कौन है इंडस्ट्री में ये पूछ रहे थे अपने आस पड़ोस वालों से कि कौन है ये सुशांत, इसको काम मत देना। ये काला सच है जो सुशांत सिंह राजपूत के मौत के बाद उभर कर आया है। ये काला सच है कि करण जौहर ने आज तक किसी भी ऐसे टैलेंट को लॉन्च नहीं किया जो बाहर से आया हो। सुशांत सिंह राजपूत बहुत सारे सवाल छोड़ गए हैं, हो सकता है पैसों की आड़ में बहुत कुछ चल रहा हो, लेकिन इस पर विशेषज्ञ बैठे हैं, बहुत सारे लोग देखेंगे कि क्या हुआ है। लेकिन मेरा असली मकसद जो आज इस वीडियो का था वो था क्लास टेंथ के बच्चे क्यों सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं। दोस्तों, अभी जैसा कि मैंने बताया, कल एक क्लास टेंथ के बच्चे ने सुसाइड कर लिया और उसने लिखा अगर सुशांत सिंह राजपूत कर सकता है तो मैं क्यों नहीं। उसने सुसाइड क्यों किया है पहले मैं उसका रीज़न बता देता हूँ। यहाँ पर रिजल्ट वगैरह से उसका कोई संबंध नहीं था। उस बच्चे ने इसलिए सुसाइड कर लिया क्योंकि उस बच्चे के अंदर जो उसकी बोलने की हरकतें वगैरह थी वो एक लड़कियों की तरह थी, वो थोड़ा लड़कों की तरह साउंड करता था। इसी वजह से लोग उसका मजाक बनाते थे और चिढ़ाते थे। और वो बच्चा सदमे में था, अपने पेरेंट्स को नहीं बता पा रहा था और उसने किया, उसने सोचा ये न्यूज़ मिलने के बाद कि अगर सुशांत कर सकता है इतना बड़ा एक्टर तो मैं क्यों नहीं, और उसने सुसाइड अटेम्प्ट कर लिया। लेकिन मेरा सवाल ये है कि पेरेंट्स कब अपने बच्चों को संभलना, समझना स्टार्ट करेंगे? पेरेंट्स कब अपनी इस बिजी लाइफ से कुछ टाइम अपने बच्चों के लिए निकालेंगे? कब उनसे ओपनली बात करना स्टार्ट करेंगे? क्यों क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे सुसाइड अटेम्प्ट कर लेते हैं जब रिजल्ट आने वाले होते हैं? ये केसेस बढ़ जाते हैं जैसे ही रिजल्ट आने वाले होते हैं। क्यों कोई रिलेटिव फोन करते वक्त सिर्फ ये पूछता है बेटा पढ़ाई अच्छी चल रही है, वो ये क्यों नहीं पूछता बेटा कैसे हो, आजकल जिंदगी में क्या चल रहा है? क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में आने वाला बच्चा वो बहुत सारे चेंजेस से गुजर रहा होता है, जिसमें एक फिजिकल चेंज भी होता है, उसकी बॉडी डेवलपिंग एज में होती है, बहुत सारे आ, उसके अंदर चेंज आते हैं, वो पुबर्टी में कदम रखता है, वो अपोजिट सेक्स के प्रति यहाँ पर अट्रैक्ट होना स्टार्ट होता है, और ऊपर से रिलेटिव्स का प्रेशर, आस पड़ोसियों का प्रेशर और पेरेंट्स द्वारा किया गया कंपैरिजन, फलाने का बेटा ये कर सकता है तुझसे नहीं होगा, फलाने के बेटे के पास ये सुविधाएं नहीं है तुझसे नहीं हो रहा। वो बच्चा इतने प्रेशर में चला जाता है कि वो पढ़ने की बजाय सिर्फ सोचता है और इतना सोचने लगता है कि डिप्रेशन में चला जाता है। और डिप्रेशन में जाने के बाद पेरेंट्स उसकी तरफ ध्यान नहीं देता, क्योंकि आज के टाइम में पेरेंट्स वर्किंग हो गए हैं, उन्हें टाइम नहीं है अपने बच्चे के पास बैठने का, उनके पास टाइम नहीं है उनसे बात करने का, ओपनली वो बात कर सके अपने बच्चे से, वो झिझकते हैं। पेरेंट्स डायरेक्टली अपने पेरेंट्स को, सॉरी जो बच्चे हैं वो डायरेक्टली अपने पेरेंट्स को अपनी चीज़ें नहीं बता पाते, और उसका लास्ट में कंक्लूजन निकलता है बच्चे ने सुसाइड अटेम्प्ट कर लिया। मेरा सवाल है आप सभी पेरेंट्स से या फिर छोटे जो आप लोगों के छोटे भाई बहन हैं, आप लोगों से, आप अपने भाई बहन के साथ, अपने बच्चों के साथ बैठते क्यों नहीं हैं? आप उनकी प्रॉब्लम्स को सुनने की कोशिश क्यों नहीं करते हैं? एक बार अपने बच्चे के साथ बैठिएगा, उन्हें समझाइएगा, बहुत सारी चीज़ें निकल कर आएंगी जो वो अपनी ज़िंदगी में चल रहा होता है। उसकी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है, उसे पढ़ाई भी करनी है, उसकी बॉडी में नए नए चेंजेस आए हैं, आप लोगों को उसे समझाना होगा। He needs you, लेकिन आपके पास टाइम नहीं होता। आप प्रेशर डालते हैं बेटा कर, तुझे इतने परसेंटेज लाने हैं, लेकिन शायद आप ये भूल जाते हैं पढ़ाई के अलावा भी हमारी ज़िंदगी में सक्सेस के और भी तरीके हो सकते हैं। आज स्पोर्ट्स एक बेहतरीन ऑप्शन निकल कर आया है, थोड़ा बहुत लोग समझने लगे हैं, और भी वेरियस फील्ड है। ज़रूरी नहीं है आपका बच्चा पढ़ाई में अच्छा हो, हो सकता है वो स्पोर्ट्स में अच्छा हो, हो सकता है वो पेंटिंग में अच्छा हो, हो सकता है वो एक बहुत अच्छा स्पीकर हो।
हो सकता है उसके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ हो, बस आपको पहचानना है। लेकिन आप पहचानेंगे तब ना जब आप अपने बच्चे को टाइम देंगे। तो मैं सीधा सीधा जिम्मेदार आपको समझता हूँ, अगर आपके परिवार में, आपके रिश्तेदारों में अगर ऐसी चीज़ होती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कभी भी अपने बच्चे का किसी दूसरे के साथ कंपेयर ना करें। आपका बच्चा किसी ना किसी चीज़ में दूसरों से अच्छा है, उसकी वो क्वालिटीज़ पहचानें, उसे मोटिवेट करें उस फील्ड में। अगर आपका बच्चा चिड़चिड़ा हो गया है, वो अकेला रहने लगा है, थोड़ा गुमसुम रहने लगा है, उसको समझें, थोड़ा उसे टाइम दें, अपने बातों में लगाएं, उसे अकेला ना छोड़ें, उसके साथ टाइम स्पेंड करें, बातों बातों में उससे जानने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि सिचुएशन थोड़ा अंडर कंट्रोल से बाहर हो रही है तो उसे साइकोलॉजिस्ट के पास लेकर जाएं। अगर आपको वो नहीं बता रहा है तो साइकोलॉजिस्ट उससे घुमा फिरा के सारी चीज़ें निकलवाएगा। लेकिन जिम्मेदार कहीं ना कहीं ये पूरा समाज हो चुका है। आज आपका पड़ोसी मिलता है तो वो भी आपसे ये नहीं पूछेगा आपका बेटा कैसा है, वो पूछेगा आपके बेटे के नंबर कितने आए। जिम्मेदार कौन है? आपको भी शर्म आती है। अगर आपके बच्चे के साठ परसेंट आए हैं तो आप बढ़ाकर सत्तर या अस्सी बताते हैं। किस चीज़ की शर्म नहीं है? मेरा बेटा नहीं पढ़ रहा यार, मेरा बेटा दूसरी चीज में अच्छा हो सकता है, ये क्यों नहीं बोल सकते आप? क्यों उसको डिमोटिवेट कर रहे हैं? जिस फील्ड में वो अच्छा कर सकता है वहां पर क्यों नहीं लेकर जाते उसको? हो सकता है आपका बच्चा स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा हो, हो सकता है उसके अंदर आर्ट्स, पेंटिंग वगैरह वो बहुत अच्छी करता हो। अपनी सोच कब बदलेंगे? सिर्फ नंबर ही कुछ नहीं होते। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एग्जाम वॉरियर्स लिखी, उसमें सारी चीजें बताई कि नंबर कुछ नहीं है, नॉलेज होना चाहिए। नंबर तो घटते बढ़ते रहते हैं। और ये क्लास टेंथ ट्वेल्थ के बच्चों को मैं बताना चाहता हूँ, क्लास टेंथ का आपका रिजल्ट सिर्फ एक सर्टिफिकेट पे डेट ऑफ बर्थ का काम करेगा और क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट आप लोगों का सिर्फ काम करेगा किस लिए? कि आपको एक अच्छे से कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, बस दैट्स ऑल। आप कंपटीशन में बैठते हैं, दम है, कंपटीशन क्रैक करो, सिलेक्शन लो, आपके नंबर कौन पूछ रहा है? अगर आप I S P C S का रिटर्न निकाल सकते हैं तो फोर्टी परसेंट वाले लोगों को भी मैंने I S P C S बनते हुए देखा है। मैंने इकतीस बार फेल होने वाले एक छोटा सा दिल्ली पुलिस का एक छोटे से छोटे से एग्जाम, क्लर्क वगैरह के एग्जाम जिससे क्वालिफाई नहीं हुए, मैंने उसको पीसीएस बनते हुए देखा है। हरियाणा में एग्जाम्पल सेट किया था भाई ने। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वालों के लिए मेरे पास रोज कॉल आते हैं, सर मैं तेरह घंटे पढ़ रहा हूँ, सर मैं बारह घंटे पढ़ रहा हूँ, लेकिन कंपटीशन इतना है, मुझे एक सीट चाहिए, सर मैं कैसे लूँ? भाई तू इतना सोच रहा है सिलेक्शन कैसे निकालेगा? तू सोच रहा है कि मैं तेरह घंटे पढ़ रहा हूँ, चौदह घंटे पढ़ रहा हूँ, तेरे दिमाग में पढ़ नहीं रहा है तू, तू अपने ऊपर प्रेशर ले रहा है, मेंटल प्रेशर, और वो प्रेशर इतना बढ़ चुका है कि तुझे और कुछ दिखना बंद हो गया है। तेरह चौदह घंटे, पंद्रह घंटे, सोलह घंटे, एक्चुअल में अगर आप ढंग से पढ़ रहे हैं तो चार पांच घंटे पढ़ा हुआ काफी है।
एक भाई ने मेरे पास तीन दिन पहले कॉल आया, बोला सर मुझे नींद नहीं आती है, पाँच घंटे से पहले खुद ही आंखें खुल जाती है, मैं पढ़ाई को, मैं चाहता हूं कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, अगर नहीं हो पाया मैं सुसाइड अटेम्प्ट कर लूंगा। ये फैक्ट है, रिकॉर्डिंग चाहोगे सुनवा दूंगा। मेरे पास लास्ट मौका है, मुझे सिलेक्शन चाहिए। अगर बाई चांस मेरे मन में भी होता, अगर नहीं हुआ, वो बच्चा इतना प्रेशर ले रहा है, नहीं हुआ तो वो कैसे डील करेगा अपने फ्यूचर के साथ। मेरे भाई, ये समाज ने जहर घोल दिया है सोच में कि जॉब है तो गवर्नमेंट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब के अलावा क्या और लोग नहीं है अदर फील्ड्स में? बहुत सारे हैं, प्राइवेट सेक्टर्स हैं, अच्छी इनकम होती है। आप जिंदगी में सिर्फ हो, बहुत सारे लोगों को कामयाबी नहीं मिलती तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप सुसाइड करोगे। जिंदगी में बहुत सारी चीजें हैं जो आपको आगे बढ़ने में मदद कर सकती है। आपका फील्ड कोई और हो सकता है, हो सकता है कि भगवान ने आप लोगों के लिए रास्ता ना बनाया हो। खुद का टैलेंट पहचानो और उसको वहां पे लगाओ जहां पे आप अच्छा कर सकते हैं। ये मेरी पेरेंट्स से और कंपटीशन एग्जाम में जो प्रिपेयर कर रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप प्रेशर उतना लो जितना आप झेल सकते हो। चौदह घंटे पढ़ के और सिर्फ पाँच पाँच घंटे सो के आप अपनी तबीयत खराब करेंगे, आप डिप्रेशन में जाएंगे। भाई एक ह्यूमन नेचर है, उसे सात घंटे का नींद प्रॉपर रेस्ट चाहिए। अगर उसे सात घंटे का प्रॉपर रेस्ट नहीं दोगे तो आप आने वाले दिनों में बीमार तो हो गए, आप डिप्रेशन में तो जाओगे ही ना भाई। आज के स्टूडेंट्स मतलब सोचता ज्यादा है, करता कम है। मैं कंपटीशन वालों की बात यहां पे कर रहा हूं, वो सोच रहा है पेपर होगा, टाइम होता है, पढ़ना स्टार्ट पंद्रह दिन पहले करेंगे, फिर इतना प्रेशर, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ पांच सालों से। क्या आपने पांच महीनों से लगातार मेहनत की है? आप अब तो चौदह घंटे पढ़ रहे हैं, क्या आप लगातार चौदह घंटे पढ़े हैं? अगर आप लगातार चार चार पांच पांच घंटे पढ़ लेते तब सिलेक्शन निकल गया होता। तो ये हमारी समाज की, कि एक तो समाज में हो गया कि गवर्नमेंट जॉब है तो सब है, अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं है तो आप बेकार हो। लेकिन इस सोच को बदलो भाई, ऐसा नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में आप बहुत अच्छा कर सकते हो, बहुत अच्छे कमा सकते हो, अपने परिवार को रख सकते हो। और दूसरा, जिस दिन आप दूसरों की सोचना बंद कर देंगे, सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे, उस दिन आप अच्छा कर जाएंगे। ये मत सोचो कि लोग क्या कहेंगे, ये सोचिए कि आपका दिल आपसे क्या कहना चाहता है, आप उस चीज़ को कर सकते हैं या नहीं कर सकते। I hope मेरी इस वीडियो ने थोड़ी बहुत आंखें आप लोगों की खोलने की कोशिश की होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे और लगे कि हाँ पेरेंट्स को, स्टूडेंट्स को कुछ चीज़ें समझ आ सकती है, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। कभी भी कोई डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज छोड़ सकते हैं, उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आप किसी डिप्रेशन से गुजर रहे हो तो एक बार बात करिएगा, आपके अंदर को, आपके आईने को निकाल कर सामने रख दूंगा, इस बात का वादा करता हूं। मैं All India Students Community पर भी मेरा चैनल है, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर, आप फेसबुक पर, ट्विटर पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye.